हेलो दोस्तों, morgan stanley ने डाबर को upgrade किया है। video में हम डिटेल में डाबर के बिजनेस के बारे में बात करेंगे, morgan stanley ने क्या कहा है उसको समझेंगे। तो सबसे पहले उन्होंने ओवरवेट की रेटिंग दी हुई है। उनका कहना है कि जो रूरल एरिया में जो तकलीफ थी, जिसके कारण से जो वॉल्यूम नहीं बढ़ पा रहे थे, बिजनेस जो एफएमसीजी का ग्रो नहीं हो पा रहा था, वो तो एक्चुअली में अभी भी बहुत नहीं हो रहा है, लेकिन अब रूरल रिकवरी को एक्सपेक्ट किया जा रहा है। और जिस हिसाब से डाबर का पोर्टफोलियो है तो 45% रेवेन्यू जो है वो रूरल इकोनॉमी के साथ लिंक है। तो अगर गांव अच्छा करेंगे तो डाबर को भी उसका फायदा मिलेगा। और भविष्य में जो फूड और जो बेवरेज का जो है, जहां पर जो रियल जैसे बड़े ब्रांड डाबर के पास है, वो और एक्सपेक्टेड है अच्छा करने की। अब देखिए, ये बहुत ही लेटेस्ट के आप देख सकते हैं नंबर आपके सामने लाया हूं, जहां पर आप देखिए कि रेवेन्यू बढ़ा है। जैसे पिछले साल जुलाई से सितंबर अगर आप देखेंगे तो रेवेन्यू 2818 करोड़ का था, जो इस बार 2986 करोड़, रेवेन्यू आप देख सकते हैं 6% बढ़ा है। लेकिन आप प्रॉफिट देखेंगे 504 करोड़ से 490 करोड़ प्रॉफिट हो गया है। मतलब जो प्रॉफिट है वो गिरा है। और मार्जिन आप देखिए लगभग 18% से 16.4% यहां पर मार्जिन यहां पर कम हुआ है। तो बहुत बड़ा इसका जो रीजन है जो मार्जिन गिरने का, वो है कि जो रॉ मटेरियल के जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुए हैं, तो उसके कारण से ये जो डाबर का जो है प्रॉफिट यहाँ पर कम हुआ है, इन स्पाइट ऑफ कि रेवेन्यू बढ़ा है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ डाबर को प्रॉब्लम हुई है, आप क्वार्टर टू के जो रिजल्ट्स आए थे, मैक्सिमम कंपनीज जो भी एफएमसीजी सेक्टर से है सबको ये चैलेंजेस था। मैं हिंदुस्तान यूनिलीवर की बात कहूं या को, कोई भी, इन कंपनियों को तकलीफ हुई थी। अब एक्सपेक्टेड है कि अगर, अगर इन्फ्लेशन का जो प्रॉब्लम है वो कम होता रहे तो फिर इनको एक फायदा मिल सकता है, क्योंकि अभी बताया जा रहा है कि जो इन्फ्लेशन का जो वर्स्ट फेज था वो अब जा चुका है। तो फ्यूचर में मार्जिन्स अगर बढ़ते हैं तो एक पॉजिटिव हो सकता है बिजनेस के लिए। अब देखिए, ये जो आपकी स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, कुछ आइकॉनिक ब्रांड जो है डाबर के पास है, जैसे डाबर आंवला, फिर वाटिका, फिर च्यवनप्राश उनके पास है, फिर रियल एक बड़ा ब्रांड है, फिर होम केयर में ओडोमोस, ओडोनिल जैसे बड़े ब्रांड डाबर के पास है, फिर हाजमोला है, फिर टूथपेस्ट, फिर मिसवाक है, फिर बबूल, ये सब जो ब्रांड है, वाटिका के जो शैम्पू के ब्रांड है, ये सब जो कुछ ब्रांड ऐसे हैं जो बिल्कुल घर घर में होते हैं कि कौन सा बिजनेस सबसे ज्यादा ग्रो कर रहा है। और यहाँ पर मैंने देखा कि डाबर का जो फूड एंड बेवरेजेस का जो बिजनेस है, फूड एंड बेवरेजेस में जो खासकर जो रियल और जो रियल फिर जो होममेड जो बिजनेस है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पर स्ट्रॉन्ग अभी देखने को मिल रहा है, जहाँ पर वो 17 परसेंट से अब 20 परसेंट कंट्रीब्यूशन देखने को मिल रहा है। और अगर आप थ्री ईयर सी देखेंगे तो 21.4 परसेंट है, हेल्थ केयर का 9.8 परसेंट है। नेक्स्ट यहाँ पर आप डाबर के फंडामेंटल्स देख सकते हैं। 602 के पास शेयर प्राइस है जो कि बिल्कुल 52 वीक हाई के पास अभी दिख रहा है। मार्केट कैप एक लाख छः हज़ार करोड़ की है, मतलब कंपनी एक लार्ज कैप की कंपनी है। लगभग 1800 करोड़ का उनका प्रॉफिट रहा है और उसको अगर आप डिवाइड करेंगे तो पी रेशियो कुछ 59.5 मतलब 60 के आसपास पी रेशियो बन रहा है। अगेन ये रेशियो जो है थोड़ा सा ज़्यादा है, बट एफएमसीजी कंपनियों को यही पी रेशियो मिलता है, 40, 50, 60 के आसपास ही मिलता है। बट अगेन हिस्टोरिकल लेवल से अभी जो डाबर को जो पी रेशियो मिला है ये थोड़ा हाई पी रेशियो मिला है। बट मार्केट्स अभी इसीलिए भी इनको हाई पी रेशियो देती है क्योंकि बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स हैं घर घर में यूज़ होते हैं और उनका हमेशा से यूजेज रहता ही है। बाकी जो फंडामेंटल्स हैं आर ओ सी ट्वेंटी सेवन, फिर R O E twenty two point five, ये सब स्ट्रॉन्ग नंबर्स हैं। डेट बहुत ही कम है, 0.12 परसेंट है, प्लेज है नहीं, तो ये सब कुछ पॉजिटिव चीज़ें आपको देखने को आ, मिल रही है। बाकी सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो सिंगल डिजिट में ही है। तो ओवरऑल ये इंपॉर्टेंट रहेगा फ्यूचर में देखना कि सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ कैसा बढ़ रहा है, जो हमने देखा था। जैसे आप यहाँ देख सकते हैं पहली स्लाइड में कि सिक्स परसेंट के हिसाब से सेल्स ग्रोथ यहाँ पर बढ़ा है और प्रॉफिट ग्रोथ एक्चुअली में कम हुआ है। तो इसीलिए ये सेल्स और प्रॉफिट ग्रोथ बढ़ता रहे तो फिर जो हाई वैल्यूएशन है, एटलीस्ट जो डाबर है वो जस्टिफाई कर सकती है। ओवरऑल morgan stanley ने upgrade किया हुआ है। पिछला एक डेढ़ साल डाबर और एफएमसीजी कंपनियों के लिए बहुत ही डिफिकल्ट रहा था क्योंकि इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा था, क्योंकि जो रॉ मटेरियल के जो प्राइसेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे थे, तो उनको भी अपने जो कुछ प्रोडक्ट है उनका प्राइस बढ़ाना पड़ा था, लेकिन हर प्रोडक्ट का तो प्राइस बढ़ नहीं सकता है। इन्फ्लेशन कम होता रहे ये इनके लिए पॉजिटिव है। अब इंटरेस्ट रेट हाइक भी अभी हो रही है, ये भी अगर एक लेवल के बाद अभी कम होना शुरू हो जाए तो पॉजिटिव है, लेकिन आरबीआई ने अभी फिर से इंटरेस्ट रेट बढ़ाए हुए हैं, तो ये एक्सपेक्टेड है कि अगले अगले साल में फिर जो हाइक होना है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। डाबर के लिए एक और पॉजिटिव क्या है कि जो मार्केट शेयर गेन है उन्होंने 95 परसेंट पोर्टफोलियो में किया है, जो कि एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है, और जिसकी वजह से जो हाई पी जो है वो थोड़ा बहुत जस्टिफाई इसीलिए भी हो जाता है क्योंकि एटलीस्ट वो मार्केट शेयर जो है अपने मैक्सिमम जो प्रोडक्ट्स हैं वहां पर गेन कर रहे हैं। जहां पर मैंने देखा था टूथपेस्ट में, च्यवनप्राश में उन्होंने मार्केट शेयर गेन किया हुआ है। बाकी रूरल अभी एक चैलेंज है और एक्सपेक्टेशन यही है जो morgan stanley की रिपोर्ट है कि चीज़ें जो है थोड़ा सा जल्दी टर्न हो सकती है, तो वो टर्न होगा तो बिजनेस को पॉजिटिव इंपैक्ट मिल सकता है। धन्यवाद आपका टाइम के लिए। Thank you दोस्तों।